Maharudra tour and travel agency यानी आपकी यात्रा को आरामदेह और सुगम बनाने का सबसे विश्वसनीय पता। मोहनपुर में खुले इस ट्रेवल एजेंसी से आप आसान शुल्क पर बाइक से ट्रेवलिंग की सुविधा प्राप्त कर सकते हैं। वहीं इस ट्रेवल एजेंसी के माध्यम से हर तरह की लग्जरियस गाड़ियां भी उपलब्ध हो जाएगी। तो कहीं आने जाने के लिए गाड़ी ढूंढने की परेशानी से हो जाएं बेफिक्र। तुरंत कॉल करें और पाएं आरामदेह और सुरक्षित यात्रा का साधन। हमारा पता Maharudra tour and travel, Vikas motor, Mohanpur, Pachamba road, Giridih.
Open minds Birla school, Giridih का इकलौता अनूठा इंग्लिश मीडियम स्कूल, जहां आपके नौनिहालों का भविष्य गढ़ा जाता है। प्ले ग्रुप से लेकर स्टैंडर्ड टेन तक की क्लासेस, नर्सरी से ही स्मार्ट क्लासेस की facility, well equipped computer lab, science lab, बेहतरीन लाइब्रेरी, शानदार हॉस्टल और डे बोर्डिंग की सुविधा। इसके अलावा बिग प्लेग्राउंड, एसी क्लासरूम, हर एक रूट के लिए ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी, एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग ताकि बच्चों का सर्वांगीण विकास हो।
Don't limit your challengers, challenge your limit.
I shall always Try to be try to be worthy of it. Worthy of it. I shall I shall give my parents, give my parents,
हमारे यहाँ हाईली क्वालिफाइड, एक्सपीरियंस्ड और आउट स्टेशन फैकल्टीज मौजूद है। तो फिर देर किस बात की, आज ही अपने बच्चों का नामांकन करवाएं।
Hurry up!
Admission and registration is going on. हमारा पता नगर थाना के पीछे, Dhariyadih, Giridih. Mobile number nine one one zero zero two one one zero three और nine one zero two zero eight zero zero nine six.
हर किसी की ख्वाहिशों में शामिल होता है एक सुंदर आशियाना और ख्वाब को हकीकत में बदलने जैसा होता है अपना घर बनाना। अब आपके सपनों के घर का निर्माण हुआ बेहद आसान, क्योंकि आपके शहर में खुल गया है dream home consultant, architect engineer and home plan के साथ। हमारे यहाँ हर तरह के घरों के लिए शानदार प्रोजेक्ट तैयार होता है। वहीं हम आपकी अन्य समस्याओं के समाधान के लिए तत्पर रहते हैं।
आप हमारे पास से बंगला व चिमनी ईंट, सीमेंट ब्रिक्स, बालू, stone and other building material प्राप्त कर सकते हैं। हम मोंगिया ब्रिक्स के ऑथराइज्ड डीलर भी हैं। तो खत्म कीजिए इंतजार और अपने ड्रीम होम के निर्माण के लिए हो जाइए तैयार। हमारा पता Mohammad Naushad Alam, dream home consultant, B B C road, Giridih.
इन दिनों Giridih में स्वास्थ्य जागरूकता अभियान चल रहा है। Asclepius wellness private limited Jhariagadi शाखा की संचालक गीता प्रसाद का दावा है कि यहाँ लोगों की बीमारियों को मेडिसिन से नहीं बल्कि आयुर्वेदिक प्रोडक्ट से ठीक किया जा रहा है। इसकी खास बात यह है कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। यहाँ B P, high sugar, diabetes, arthritis, paralysis, बांझपन, विकलांगता सहित अन्य कई बीमारियों का इलाज उपलब्ध है। सभी बीमारियों को यहाँ फूड सप्लीमेंट से ठीक किया जाता है। तो इस भागा भागी भरे दौर में आज ही अपनाएं और पाए एक स्वस्थ जीवन। हमारा पता झरियागादी, Giridih.
Giridih के शानदार विद्यालयों में शुमार कोल्डिहा स्थित किरण पब्लिक स्कूल में नए सत्र के लिए नामांकन प्रारंभ है। यहाँ नर्सरी से टेंथ तक में एडमिशन चल रहा है। सी बी एस ई बोर्ड से मान्यता प्राप्त इस इंग्लिश मीडियम स्कूल में योग्य व अनुभवी शिक्षक नौनिहालों का भविष्य गढ़ते हैं। वहीं इस विद्यालय में स्मार्ट क्लासेस, आधुनिक सुविधाओं से lace science lab, computer lab, rich library, R O water, Urdu में तालीम की व्यवस्था, डांस क्लासेस, म्यूजिक क्लासेस, योग क्लासेस के अलावा बिग प्ले ग्राउंड में खेलकूद की व्यवस्था है। वहीं विद्यालय में सी सी टी वी से तमाम गतिविधियों की निगहबानी की जाती है। साथ ही ट्रांसपोर्टेशन की भी शानदार व्यवस्था। इसके अलावा साफ सफाई, अनुशासित माहौल और पौष्टिक भोजन के साथ लड़कों के लिए हॉस्टल की भी व्यवस्था है। हॉस्टल में रहने वाले बच्चों के लिए स्पेशल कोचिंग की भी व्यवस्था है। तो जल्द नामांकन करवाएं और अपने नौनिहालों को दे उज्जवल भविष्य। हमारा पता कोल्डिहा, Giridih.
सेंट्रल फार्मा यानी Giridih में विश्वसनीय दवाइयों का सबसे बड़ा प्रतिष्ठान। हर मर्ज की दवा इस प्रतिष्ठान में उपलब्ध है और वह भी सात प्रतिशत डिस्काउंट रेट पर।
बोडो स्थित मारुति शोरूम के नजदीक सेंट्रल टावर में खुले इस रिटेल काउंटर में पहुंचकर आप हो सकते हैं बेफिक्र, क्योंकि हमें है आपके स्वास्थ्य की फिक्र और हम करते हैं हमेशा आपके बेहतर रहने की कामना।
हमें सेवा का एक मौका अवश्य दें।
इस प्रतिष्ठान में स्पेशलिस्ट चिकित्सक जैसे चर्म रोग सह सौंदर्य विशेषज्ञ सह जनरल फिजिशियन एवं सर्जन डॉक्टर वी के श्रीवास्तव प्रत्येक दिन दोपहर बारह बजे से दो बजे तक, दंत रोग विशेषज्ञ डॉक्टर मुर्शिद करीम प्रत्येक दिन नौ बजे से दस बजे तक एवं संध्या छह बजे से नौ बजे तक। वहीं किडनी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर पंकज कुमार मिश्रा प्रत्येक महीने के दूसरे रविवार सुबह दस बजे से दोपहर एक बजे तक अपनी सेवा देते हैं। तो यहाँ की विशिष्ट चिकित्सा सेवा का लाभ अवश्य उठाएं। हमारा पता सेंट्रल टावर, बोड़ो, Giridih.
पचास साल बेमिसाल। Giridih में लगभग पांच दशक से एक ब्रांड के रूप में स्थापित प्रदीप इलेक्ट्रिक स्टोर में आपका स्वागत है।
विभिन्न कंपनियों के ब्रांडेड इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिक उत्पाद के इस विश्वसनीय प्रतिष्ठान में Anchor, Crompton, V Guard, R R Cables, Polycab, Lloyd, Symphony, Maharaja, Kirloskar, H P L, Havells, Mescab आदि बड़ी कंपनियों के उत्पाद उचित मूल्य पर उपलब्ध हैं।
वहीं हमारे यहाँ home appliances, air cooler, motor, pumps, geyser, stabiliser, fans, cooker के अलावे washing machine, L E D T V, A C, fridge, industrial cables आदि भी उपलब्ध हैं। तो Giridih के इस सबसे पुराने प्रतिष्ठान को अपनी सेवा का मौका अवश्य दें। आज ही पहुंचे प्रदीप इलेक्ट्रिक स्टोर और रीजनेबल रेट पर घर ले जाएं अपना पसंदीदा सामान। हमारा पता मकतपुर कालीबाड़ी रोड, Giridih.
नमस्कार, आप देख रहे हैं City News और मैं हूं आपके साथ राहुल सिन्हा। दिन भर की तमाम खबरों से आपको रूबरू कराएंगे। पहले नजर डालिए आज की हेडलाइंस पर।
सरिया में हुआ सड़क हादसा, एक की हुई मौत, एक घायल। मृतक के शव का सदर अस्पताल में कराया गया पोस्टमार्टम। सी सी एल ग्राउंड में धूमधाम से मनाई गई संत रैदास की जयंती। शिक्षा मंत्री, विधायक समेत कई गणमान्य लोगों की रही उपस्थिति। तमाम लोगों ने संत रैदास को किया नमन। विधवा पेंशन, वृद्धा पेंशन समेत अन्य कई मुद्दों को लेकर समाहरणालय के सभागार में हुई बैठक। उपायुक्त ने दिए आवश्यक दिशा निर्देश। और सिविल कोर्ट में आयोजित हुआ मासिक लोक अदालत। सात बेंचों के माध्यम से पचपन मामलों का हुआ निष्पादन। तीन लाख सोलह हजार सात सौ पचहत्तर रुपए राजस्व की की गई वसूली। प्रधान जिला जज समेत कई न्यायिक अधिकारी व अधिवक्तागण रहे मौजूद।
अब खबरें विस्तार से। सरिया ब्लॉक के समीप शनिवार की सुबह एक सड़क हादसा हो गया। घटना में किशोरी ठाकुर नामक व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई। घटना के बाद मृतक का शव पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल Giridih लाया गया। सरिया ब्लॉक के समीप शनिवार की सुबह सड़क हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई, जबकि एक चौदह वर्षीय किशोरी घायल हो गई। घटना के बाद पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर उसे पोस्टमार्टम के लिए Giridih सदर अस्पताल भेज दिया। मृतक सरिया थाना क्षेत्र के चीरवा गांव निवासी पच्चीस वर्षीय किशोरी ठाकुर है। बताया गया कि किशोरी अपनी साली मीना के साथ मोटरसाइकिल से बरकट्ठा के बेड़ो कला पूजा करने जा रहा था। इसी दौरान सामने से आ रहे ट्रक ने उसे अपने चपेट में ले लिया। घटना में मौके पर ही किशोरी ठाकुर की मौत हो गई। फिलहाल घटना से परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। व्यवहार न्यायालय परिसर Giridih में शनिवार को मासिक लोक अदालत का आयोजन किया गया। जिला विधिक सेवा प्राधिकार के सचिव के नेतृत्व में आयोजित इस लोक अदालत में कुल पचपन मामलों का निष्पादन किया गया। वहीं लाखों रुपए के राजस्व की भी वसूली की गई। प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश के मार्गदर्शन एवं जिला विधिक सेवा प्राधिकार के सचिव के नेतृत्व में शनिवार को व्यवहार न्यायालय परिसर में मासिक लोक अदालत का आयोजन किया गया। इस लोक अदालत में सात बेंचों का गठन किया गया, जिसमें बिजली से संबंधित वाद में तीस मामलों का निष्पादन तथा इकहत्तर हजार रुपये राजस्व की वसूली की गई। इधर आपराधिक एवं वनवाद से संबंधित चौदह मामले निपटाए गए, जिसमें दो लाख तेरह हजार पाँच सौ पच्चीस रुपये वसूले गए। इसी तरह उत्पादवाद से संबंधित ग्यारह मामलों का निष्पादन एवं बत्तीस हजार पचास रुपये राजस्व की प्राप्ति संबंधित विभाग को हुई। यहाँ कुल पचपन मामलों का निष्पादन एवं तीन लाख सोलह हजार सात सौ पचहत्तर रुपये राजस्व की प्राप्ति हुई। वहीं पूर्व में निष्पादित जिला एवं सत्र न्यायाधीश प्रथम के न्यायालय से मोटर दुर्घटनावाद में पीड़ित पक्ष को पचपन लाख छब्बीस हजार छह सौ पचास रुपये का चेक एवं जिला सत्र न्यायाधीश तृतीय के न्यायालय से मोटर दुर्घटनावाद में पीड़ित पक्ष को चार लाख ग्यारह हजार रुपये का चेक प्रदान किया गया। इस मासिक लोक अदालत में सभी न्यायिक पदाधिकारी, अधिवक्ता, न्यायालय कर्मी, पक्षकार, पी एल बी की महत्वपूर्ण भूमिका रही।
इसके अलावा प्री लिटिगेशन डेस्क अपने यहाँ है, उसमें जो है झगड़ा होने से, ये मुकदमा लाने से पहले झगड़ा होने की दशा में ये हम लोग प्री लिटिगेशन बेंच में भी उसको जो है वो रिजॉल्व करते हैं। आज दो क्लेम केसेज में एक में एक ए एन एम की डेथ हो गई थी जो पिलियन राइडर थी, मोटरसाइकिल से जा रही थी, तो उसके लाभुक को पचपन लाख छब्बीस हज़ार छः सौ पचास रुपये दिया गया। और एक और केस में जिसमें एक महिला की रोड एक्सीडेंट से मौत हुई थी, उसमें उसके परिवार के पांच बेनिफिशियरीज को चार लाख ग्यारह हज़ार एक सौ इक्कीस रुपये दिया गया। और ये मासिक लोक अदालत एक जनता के लिए काफ़ी अच्छा, सुलभ और सस्ता प्लेटफॉर्म है, जहां उन्हें शीघ्र और सुलभ न्याय मिलता है। उसी के तहत हम लोग हर महीने ये लोक अदालत की लगाते हैं और बेनिफिशियरीज को लाभ पहुंचाते हैं। आज काफ़ी बेंच बने हुए हैं जिसमें इलेक्ट्रिसिटी के मैटर्स हैं, फॉरेस्ट के मैटर्स हैं, वेट्स एंड मेजरमेंट्स के मैटर्स हैं। इस तरीके से कुल मेरे ख्याल से आज सात बेंच बने हुए हैं, जिसमें प्री लिटिगेशन के लिए अलग, परमानेंट लोक अदालत का अलग एक बेंच है और बाकी सब जो कोर्ट में पेंडिंग केसेज हैं उनके लिए बनाया गया है। और हर महीने यहाँ काफ़ी अच्छा अच्छी संख्या में केसेज सुलहनी सुलह होते हैं और अच्छी खासी रकम भी बेनिफिशरीज को मिलती है। उम्मीद है कि इस लोक अदालत में भी एक अच्छा खासा अमाउंट जो है लोगों को मिलेगा और बेनिफिशियरी लोग लाभान्वित होंगे।
समाहरणालय के सभागार में शनिवार को उपायुक्त राहुल सिन्हा की अध्यक्षता में एक बैठक की गई। बैठक में विधवा पेंशन, वृद्धा पेंशन समेत अन्य कई मुद्दों पर चर्चा की गई और संबंधित अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। समाहरणालय के सभा कक्ष में शनिवार को डी सी राहुल सिन्हा की अध्यक्षता में एक बैठक संपन्न हुई। बैठक में विधवा और वृद्धा पेंशन पर विस्तार से चर्चा की गई। डी सी की अध्यक्षता में हुए बैठक में जिले के बी डी ओ और सी ओ के अलावे सामाजिक सुरक्षा पदाधिकारी भी मौजूद रहे। डी सी राहुल सिन्हा ने मौके पर कहा कि पूरे जिले में करीब सात सौ के लगभग पेंशन से जुड़े आवेदन लंबित हैं, जिनके तेजी से निष्पादन में हर बी डी ओ व सी ओ को निर्देश दिया गया है। डी सी ने पदाधिकारियों को निर्देश दिया कि हर हाल में वैसे पेंशनधारी जिनकी मृत्यु हो चुकी है और उनके परिवार के सदस्यों को पेंशन का भुगतान किया जा रहा है, वैसे लोगों के नाम ग्राम सभा कराकर हटाएं और नए लाभुकों के नाम को जोड़ने का सुझाव दिया। डी सी ने कहा कि सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत अब तक पूरे जिले में सात सौ आवेदन हासिल हुए हैं। वैसे इस मुद्दे पर अब तक कोई नया लक्ष्य नहीं दिया गया है। ऐसे में जो आवेदन लंबित हैं उनके निष्पादन की दिशा में कार्य करना बेहतर होगा। बैठक में अंचलाधिकारियों को आय, आवासीय और जाति प्रमाण पत्र बनाने के कार्य में तेजी लाने का निर्देश दिया गया। इधर बैठक में सदर एस डी एम राजेश प्रजापति, जिला पंचायत राज पदाधिकारी शिवशंकर समेत कई बी डी ओ व सी ओ मौजूद थे।
पर उस पर भी विचार चल ही रहा है कि जिनको बाय the way miss हो जा रहा है इसके बावजूद वो कैसे दें, तो एक एक करके हम लोग इंडिविजुअली ठीक करा रहे हैं। और इन लोगों को सूची भेजना शुरू किए हैं हम लोग वीडियोस को, ये मिला है आप लोगों को?
हाँ सर, इस बार भेज दिए जो पेमेंट किए हैं।
जितना पेमेंट एक महीना हो रहा है वो किस किस लाभों को हुआ है,
हाँ सर,
ये मिला है किसी को? ये आपके सुविधा के लिए कि कोई पब्लिक आपके यहाँ पहुंच गया और उसके बाद फिर वो कह रहा है कि हमको नहीं पेंशन मिल रहा है, तो आप उस रिकॉर्ड से देख कर उसको बता सकें कि नहीं।
सर मेल कर दिया गया।
राज्य सरकार धात्री गर्भवती महिलाओं और नौनिहालों के उचित पोषण के लिए लाखों रुपए खर्च कर रही है, लेकिन सदर प्रखंड के लेदा वन हरिजन टोला स्थित आंगनबाड़ी केंद्र कुछ और ही बयां कर रहा है। देखिए ये रिपोर्ट। राज्य सरकार के बाल विकास मंत्रालय द्वारा कुपोषण मुक्त समाज के नवनिर्माण व छह वर्ष से नीचे के बच्चों को नर्सरी शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए गांव-गांव टोले-टोले में आंगनबाड़ी केंद्र का संचालन किया जा रहा है। केंद्र के नियमित संचालन व नौनिहालों को प्रतिदिन केंद्र में पका पौष्टिक भोजन परोसने के लिए सेविका, सहायिका व पोषण सखी प्रतिनियुक्त किए गए हैं, जिसमें प्रति माह राज्य सरकार द्वारा किशोरी धात्री को सूखा व केंद्र में अध्ययनरत नौनिहालों को पका पौष्टिक पोषाहार के लिए लाखों रुपए खर्च किया जा रहा है, जिसमें प्रति माह राज्य सरकार द्वारा किशोरी धात्री को सूखा व केंद्र में अध्ययनरत नौनिहालों को पका पौष्टिक पोषाहार के लिए लाखों रुपए खर्च किया जा रहा है। लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि इसका लाभ सदर प्रखंड के आंगनबाड़ी केंद्र लेदा वन हरिजन टोला के किशोरी धात्री गर्भवती महिलाओं व नौनिहालों को नहीं मिल पा रहा है। हरिजन टोला के गर्भवती महिलाओं को यह भी मालूम नहीं है कि केंद्र में गोद भराई व नौनिहालों के लिए मुंहजुट्ठी कार्यक्रम का भी आयोजन किया जाता है। सबसे बड़ी दुर्भाग्य की बात तो यह है कि केंद्र में छोटे छोटे नौनिहालों को नर्सरी शिक्षा ग्रहण करने के लिए जमीन पर बैठना पड़ता है। केंद्र में नौनिहालों के बैठने के लिए दरी तक की व्यवस्था नहीं है। स्थानीय अनिता देवी, रेशमी देवी, सरिता देवी, आशा देवी, शांति देवी आदि ने बताया कि इस केंद्र में आज तक न तो बच्चों के बीच कभी पोषाहार का वितरण किया जाता है और न ही बच्चों को कोई लाभ मिलता है। सेविका तो कभी केंद्र आती ही नहीं है। सहायिका प्रतिदिन केंद्र खोलती है और बंद कर देती है। केंद्र संचालन के नाम पर सिर्फ खाना पूर्ति किया जाता है। राज्य सरकार द्वारा किशोरी धात्री व गर्भवती को मिलने वाला पोषाहार भी सेविका अपने आवास में रखती है, कभी कभी वितरण करती है, वह भी कम मात्रा में। गोद भराई व मुंहजुठी क्या होती है, इस क्षेत्र के दलित महिलाओं एवं बच्चों को आज तक पता ही नहीं है।
स्थानीय वासुदेव दास ने बताया कि केंद्र की असुविधा एवं आंगनबाड़ी सेविका एवं सहायिका की मनमानी को लेकर हम ग्रामीणों द्वारा कई बार विभागीय पदाधिकारियों को आवेदन दिया जा चुका है। अधिकारी जांच के लिए आते हैं और जांच के नाम पर खाना पूर्ति कर चले जाते हैं और स्थिति जस की तस बनी रहती है। मासिक जांच के लिए भी विभाग से कोई नहीं आता है। वहीं स्थानीय लक्ष्मण तूरी ने बताया कि यह केंद्र दलितों के लिए दलित मोहल्ले के बीच में बनी हुई है और सेविका तथा सहायिका दोनों ही ओ बी सी है और ये दोनों दलितों के साथ छुआछूत की भेद भी रखती है। इसके कारण सेविका केंद्र की अधिकांशतः कार्य को आंगनबाड़ी भवन में न कर सारा कार्य अपने आवास से करती है। इसके शिकायत भी लोगों ने विभाग से कई बार की, परंतु आज तक कोई जांच व्यवस्था नहीं की गई और न ही किसी पर कार्रवाई की गई। सेविका द्वारा विभाग के अधिकारियों के साथ मिली भगत कर हमेशा ही मामले को रफा दफा कर दिया जाता है।
की मिलो है दाल सब कुछ मुजूठी घर में होता है, वहाँ आंगनबाड़ी में नहीं नहीं होता है, आंगनबाड़ी में नहीं होता है,
आंगनबाड़ी में होता है? और जो इसमें पोषा आहार बच्चों के लिए जो आता है, गर्भवती महिला के लिए आता है, वो क्या सही से मिलता है या नहीं मिलता है?
नहीं मिलता है सही से, नहीं मिलता है। यहाँ सौ ग्राम मिलता है चिनिया बादाम, सौ ग्राम दाल मिलता है, ढेला गुड़ मिलता है, छोटा छोटा गुड़, इतना ढेला गुड़, गुड्डू लड्डू, आधा किलो चावल, इतना मिलता है।
तू अपनी गुण सातु आनता है, इतनी इतनी तो बच्चा को देता है, क्या देता है?
और छुआछूत भी करता है।
छुआछूत भी करता है, फर्क से भगता है।
और मुँह जूठी गोद भराई हुआ है?
हाँ नहीं कुछ करा हुआ है, नहीं हुआ है।
आज तक ले नहीं हुआ, उसी समय छुआछूत का करे
छुआछूत करता है, बोलेगा तो बोला कि हमारा घर चलिए ना, तो यहाँ आंगनबाड़ी है तो वहीं कैसे लेंगे?
और घर में छुआछूत करता है आंगनबाड़ी में भी,
घर में करता है भी आंगनबाड़ी में करते हैं, दोनों जगह।
और दोनों जगह छुआछूत करता है। हम
गोद भराई और मुँह झूठी कार्यक्रम कराती है, वो अपना घर पे कराती है, लेकिन यहाँ एक बार हुआ है।
और बच्चों ले के साथ, दलित बच्चों के ला बच्चों के साथ भेदभाव का, छुआछूत का भी है है
हम तो ऐसा नहीं करते हैं, हम सेविका करती है नहीं करती है वो हमको नहीं मालूम, लेकिन हम ऐसा नहीं करते हैं।
सेविका करती है।
खोली है अभी हम इनको बोले, बोल रहे कितना बज रहा है अभी आई ता बोल कल कहना आई थी, बोल नहीं आऊँ।
और कल बंद था।
हाँ
हाँ,
कल बंद नहीं था, हमारा तबीयत ठीक नहीं था, इसलिए नहीं आए।
कल बंद
और जो पोषा आहार मिलता है गर्भवती महिला को, ये सब सब यहीं पर मिलता है, सेंटर में मिलते?
नहीं, नहीं यहाँ नहीं मिलता है, मिलता हुआ अपना घर तरफ में देती है, खोल खोल के देती है थोड़ा थोड़ा के।
और कितना देती है?
सदर प्रखंड के लेदा पंचायत की सड़कें आज भी बदहाल है और लोग काफी परेशान हैं। पंचायत को तत्कालीन डी डी सी किरण कुमारी ने गोद लिया था, लेकिन उनके स्थानांतरण के बाद से आज तक यहां के लोगों को सिर्फ आश्वासन ही मिला है और स्थिति आज भी बदतर है।
सदर प्रखंड के लेदा पंचायत को तत्कालीन डी डी सी किरण कुमारी पासी ने गोद लिया था। उस वक्त पंचायत के लोगों की उम्मीद जगी थी कि इस इलाके की सूरत बदलेगी, लेकिन डी डी सी किरण कुमारी के स्थानांतरण होने के साथ ही इनकी उम्मीदें समाप्त हो गई। इस इलाके की सड़कें बदहाल है और आवागमन में लोगों को भारी परेशानी हो रही है। इस बाबत स्थानीय लोगों ने कहा कि डी डी सी के जाने के बाद वर्तमान डी डी सी मुकुंद दास ने भी आश्वासन दिया था कि यहां साढ़े तीन किलोमीटर सड़क का निर्माण कराया जाएगा, लेकिन अब तक यह सड़क जर्जर है। स्थानीय लोगों ने कहा कि सांसद रविंद्र राय और विधायक जयप्रकाश वर्मा ने भी उन्हें आश्वासन दिया था, लेकिन जनप्रतिनिधियों ने भी लेदा पंचायत के लिए कुछ नहीं किया। अब नए सांसद और विधायक से उम्मीद जागी है, देखना होगा इनका ध्यान कब लेदा पंचायत की ओर जाता है।
इस पंचायत को पूर्व डी डी सी के द्वारा गोद लिया गया था, जिसमें इस क्षेत्र की जनता की कई मूलभूत समस्याओं को लेकर के एक विकास मेले का आयोजन किया गया था, जिसमें मैम के द्वारा आश्वासन मिला था कि इस सुदूरवर्ती क्षेत्र में जितने भी समस्याएं हैं उनके समाधान के लिए हम तत्पर रहेंगे। उनके तबादला होने के बाद हमें आश्वासन तो मिल रहा है, लेकिन हमारे पास एक मूलभूत समस्या सड़क की है, जो कि आम आवाम के लिए बहुत ही कठिनाईपूर्ण समस्या है, जिसके लिए हमने पूर्व सांसद, पूर्व विधायक को कई बार इसके बारे में बोले, लेकिन उन लोगों ने अभी तक इस पर क्या पहल की है नहीं की है यह तो विभाग ही जानेंगे। लेकिन आने वाले दिनों में वर्तमान सांसद और वर्तमान विधायक से ये अपेक्षा रखते हैं कि हमारी इस क्षेत्र की जनता की मूलभूत समस्या सड़क की है, जिस पर अविलंब पहल करेंगे और समाधान करने का कार्य करेंगे। यही मैं अपेक्षा रखता हूं। इसके लिए मैं सभी जनप्रतिनिधियों, सभी जिला प्रशासनिक पदाधिकारी को धन्यवाद देना चाहता हूं।
हम एक जनप्रतिनिधि होने के नाते या सांसद विधायक जी से आग्रह करना चाहता हूं कि हमारी एक मूलभूत आवश्यकता है कि लेदा से कुरुमडीहा रोड जो बीस वर्षों से ख़राब है, जो अभी तक नहीं बन पा रही है और ये बहुत ही आवश्यक है। इसमें बराबर घटना होते रहती है और लोगों को आने जाने में परेशानी होती है। बरसात के दिनों में गड्ढों में पानी जमा हो जाता है और लोग परेशान रहते हैं। इसलिए मैं प्रशासनिक विभाग से आग्रह करता हूं कि इसका काम अतिशीघ्र करने की कृपा करें।
से कुरुमडीहा तक, लेदा से कुरुमडीहा तक अगर रोड अगर बन जाने से अच्छा होता है, लेकिन यहाँ से जो है सो परेशानी होता है, आदमी गिर पाता है, साइकिल से, गाड़ी से कोई भी जाता है तो गड्ढा में गिर जाता है, कभी उलट भी जाता है गाड़ी भी। हाँ, वो बन जाने से पब्लिक का वो जो है सो अच्छा होता है और जो है सो बढ़िया रहता है।
मुफस्सिल क्षेत्र के सी सी एल ग्राउंड में संत शिरोमणि गुरु रविदास की जयंती धूमधाम से मनाई गई। इस दौरान उन्हें नमन किया गया और समतामूलक समाज निर्माण में उनकी भूमिका पर प्रकाश डाला गया। मुफस्सिल क्षेत्र के सी सी एल ग्राउंड में शनिवार को संत शिरोमणि रैदास को नमन करते हुए एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता कमल दास कर रहे थे। वहीं कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में झारखंड सरकार के मंत्री जगन्नाथ महतो उपस्थित हुए। अतिथियों में विधायक सुदेव सोनू आदि शामिल रहे। कार्यक्रम के दौरान अतिथियों ने कहा कि संत रैदास एक समतामूलक समाज निर्माण के अगुवा थे। उन्होंने देश में व्याप्त सामाजिक बुराइयों को दूर करने के लिए कई ठोस कदम उठाए हैं। समाज उनका आज भी ऋणी है। यहाँ इस कार्यक्रम की सफलता में आयोजन समिति के सुखदेव दास, मधु दास, उज्जवल दास, मोहन दास आदि लोग लगे हुए थे। कार्यक्रम को जीप सदस्य प्रमीला मेहरा, कोलेश्वर दास, मंजू कुमारी आदि ने भी संबोधित किया।
प्रखंड से आए हुए रविदास महासभा
प्रस्ताव रखे संत रैदास जी को कि भैया आज ही परीक्षा हो जाए, आप भी शालिग्राम को इस तालाब में प्रवाहित करिए। यदि आपका तालाब में तैराने के लिए शालिग्राम देते हैं।
रविदास जी के बात को बाबा साहब ने आगे बढ़ाया और इन तमाम महापुरुषों का एक ही सपना था कि देश में जो छुआछूत, भेदभाव या जो गैर सम, समानता रूपी जो विचारधारा है उसको समता मूलक समाज आ, कैसे बनाया जाए, कैसे सभी लोग भाई भाई की तरह रह सकें, आपस में जो द्वेष है, जो आपस में जो झगड़े हैं, लड़ाई है, वो कैसे समाप्त हो जाए, सभी लोग भाईचारा बना करके रहें, भाई भाई के समान रहें, एक समता मूलक समाज, बराबरी वाला समाज तैयार हो जाए और सभी लोग सुख शांति से रहें। तो इसी के लिए हम लोग महापुरुषों के सपनों को साकार करने के लिए ये मेला लगाते हैं और अपने तमाम लोगों से ये, ये आ, हम लोग ये कहना चाहते हैं कि वो घूम घूम करके इन्हीं महापुरुषों के विचार को एक एक लोगों तक पहुंचाने का काम करेंगे और आने वाले दिन में हमारा देश खुशहाल होगा। अगर हमने अपने महापुरुषों के विचार को मान लिया, उनके विचार को घर घर तक पहुंचा दिया, तो निश्चित रूप से हमारा भारत पूरा खुशहाल होगा, कोई भी इस संसार में दुखी नहीं।
वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरें जारी रहेंगी, आप बने रहें हमारे साथ।
L G, Samsung, B P L, Akai, Santosh, Usha, Toofan, Havells, Uninor, BlackBerry, Western आदि नामवर कंपनियों के इलेक्ट्रिक व इलेक्ट्रॉनिक उत्पाद का नायाब कलेक्शन यानी सिटी इलेक्ट्रॉनिक्स। पचम्बा रज्जाक चौक पर खुले इस प्रतिष्ठान में T V, fridge, cooler, A C, पंखा, आयरन, इंडक्शन चूल्हा समेत तमाम तरह के संबंधित उत्पाद मौजूद हैं, वह भी उचित मूल्य पर। हमारे यहाँ ऑर्डर पर भी सामान मंगाए जाते हैं। तो आज ही पहुंचे सिटी इलेक्ट्रॉनिक्स। पता याद रखें, Razzaq Chowk, Pachamba, Giridih.
Govardhan Lal nursing home, urology, endoscopy surgery and maternity care centre, Giridih का पहला सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल। Giridih के एकमात्र urology and general surgeon doctor Vikas Lal के कुशल मार्गदर्शन और डॉक्टर आरती लाल व डॉक्टर संदीप कुमार की देखरेख में कई सुविधाओं और नई तकनीकों से लैस गोवर्धन लाल नर्सिंग होम। नवजात बच्चों को होने वाले जॉन्डिस के इलाज के लिए facility of phototherapy and baby warmer. First time in your city we are providing facility of endoscopy, ultra modern operation theatre, deluxe rooms, comfortable waiting hall, canteen, pathology, medical store, fire safety equipments, big space for parking और चौबीस घंटे एम्बुलेंस की सुविधा। मेट्रो सिटीज की तरह दूरबीन द्वारा किडनी, पेशाब नली व पेशाब की थैली की पथरी का इलाज और साथ ही प्रोस्टेट का इलाज भी संभव। कन्या बचाओ अभियान के तहत बेटी के जन्म पर दस हजार तक की छूट। Govardhan Lal nursing home, opposite Gali hotel, Barganda, Giridih.
Break के बाद आप तमाम दर्शकों का स्वागत है। आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
सदर प्रखंड के परसाटांड़ पंचायत सचिवालय में Giridih ब्लॉक के द्वारा एक कैंप का आयोजन किया गया। कैंप में अंचलाधिकारी रविंद्र सिन्हा समेत अन्य कई अधिकारी व कर्मचारी मौजूद रहे। बताया गया कि जमीन के रसीद कटने की समस्या लगातार सामने आ रही थी। इसी समस्या के निराकरण के लिए इस कैंप का आयोजन किया गया है, ताकि ऑनलाइन जिनका भी रसीद लॉक किया गया है उसे अनलॉक कर रसीद काटी जा सके। बताया गया कि यह कैंप बारी बारी से विभिन्न पंचायतों में लगाया जाएगा।
जिन लोगों का रसीद नहीं कट रहा है, रसीद ऑनलाइन लॉक है, उसके लिए हमने कैंप लगाना शुरू किया है कि रसीद का अनलॉक कर देंगे रसीद को, ताकि लोग कहीं से भी अपना रसीद कटा सकते हैं। इसी के सिलसिले में आज परसाटाल में कैंप लगाया गया है। इसके अलावा और भी अन्य पंचायत में कैंप लगाने के भी दिया गया है कि कैंप लगाया जाएगा और रसीद को अनलॉक करके रसीद काटने का ऑप्शन दे दिया जाएगा, लोग कहीं से भी रसीद कटा लेंगे। जो ऑफिस दौड़ते हैं इसीलिए हम यहाँ पर आए हैं। सरकार आपके द्वार का सरकार की तरफ से भी चल रहा है, उसी के अनुपालन में जिला पदाधिकारी महोदय के आदेश के आलोक में आज कैंप कर रहे हैं। लोगों का रसीद ऑनलाइन है या खतियान ऑनलाइन है, जमाबंदी ऑनलाइन है, उनका तो रसीद आसानी से कट जाता है, लेकिन जिनका नहीं है उनके लिए भी फिर अगला पारी में वो भी कैंप लगाएंगे और स्पॉट में ही उसका निराकरण करेंगे। और ऑफिस में तो इसका निराकरण हो ही रहा है, लोग आते हैं। हाँ, अधिक मात्रा है, ऑपरेटर के, के सब चीज़ ऑपरेटर के माध्यम से होता है, ऑनलाइन होता है। नेट नहीं रहने से या कोई टेक्निकल दिक्कत रहने से होती है, लेकिन सब हो रहा है काम।
Giridih सदर अस्पताल के एन सी डी सेल में शनिवार को पदस्थापित नए सी एच ओ को गैर संचारी रोग से संबंधित विस्तृत जानकारी दी गई। बताया गया कि गैर संचारी रोगों से रोकथाम के लिए इन्हें प्रशिक्षण दिया जा रहा है ताकि जमीनी स्तर तक उचित पहल हो सके। सदर अस्पताल Giridih के एन सी डी सेल में शनिवार को जिला स्वास्थ्य समिति की ओर से जिला स्तरीय एन सी डी मॉड्यूल ट्रेनिंग का आयोजन किया गया। इस दौरान एन सी डी सेल में पदस्थापित नए सी एच ओ को एन सी डी के तहत आने वाले विभिन्न रोगों से संबंधित विस्तृत जानकारी दी गई। बताया गया कि देश भर में गैर संचारी रोगों की अपेक्षा में मातृ और बाल स्वास्थ्य तथा मलेरिया जैसे संचारी रोगों से रोकथाम की दिशा में काफी तरक्की की गई है। इसलिए गैर संचारी रोगों की बढ़ती हुई स्थिति को देखते हुए सरकार द्वारा N P C D C S चलाया जा रहा है। बताया गया कि वर्तमान में भारत में जितने भी मृत्यु बीमारियों से होती है, उनमें से लगभग साठ प्रतिशत मृत्यु गैर संचारी रोग जैसे हृदय रोग, लकवा, high blood pressure, cancer, diabetes आदि की वजह से हो रही है। गैर संचारी रोगों से होने वाले मृत्यु दर के इन आंकड़ों को कम करने के लिए यह नियंत्रण कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इसके तहत ग्रामीण स्तर के स्वास्थ्य कर्मियों को प्रशिक्षित किया जा रहा है। इसी कड़ी में शनिवार को सदर अस्पताल में एन सी डी सेल में पदस्थापित नए सी एच ओ को प्रशिक्षण दिया गया ताकि जमीनी स्तर तक इन रोगों से रोकथाम की दिशा में उचित पहल हो सके।
बताया गया कि इन रोगों से ग्रसित मरीजों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। यहां इस दौरान Giridih D L O Kalidas Murmu, district programme manager Pratibha Kumari, finance e consultant Kumar Devcharan, district programme assistant Abhijit Sahdeh, N C D master trainer Nilofar Sultana आदि सहित कई सी एच ओ मौजूद रहे।
आज हम लोग सदर हॉस्पिटल में एन सी डी सेल में हमने मीटिंग रखी थी, जिसमें हमने कैंसर के बारे में और diabetes, hypertension, stroke, heart attack के बारे में, ये लकवा के बारे में आज ये बताए हम लोग सी एच ओ को, जिसके कारण से उन लोग जाके सामुदायिक स्वास्थ्य ज़्यादा अच्छे तरीके से दे पाएगी। और कैंसर में हम लोग का मुख्य कारण हो गया है ज़्यादातर, क्योंकि ये पकड़ में नहीं आ रहा है, समझ में नहीं आ रहा है कि कैंसर क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, गैस के रोकथाम के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसके बारे में हमने जानकारी दी है। और उम्मीद है कि लोग अच्छे से सही के साथ कोऑर्डिनेशन बना के अच्छे से काम करेंगे, जिसके कारण से पेशेंट्स को पहचाना जाएगा कि कौन ऐसे स्ट्रोक में आ रहे हैं, हाइपरटेंशन, डायबिटीज, क्योंकि एन सी डी के तहत यही सब बीमारियां हैं जो ज़्यादा इंडिया में सिक्सटी परसेंट जो मृत्यु हो रही है इन्हीं पांच बीमारियों के कारण हो रही है। इसके रोकथाम के लिए एन सी डी चलाया गया है, ये एन एच एम के द्वारा ये चलाया जा रहा है, जिस कारण से हमें मरीजों को जो ग्रास रूट पे है, जो हमारी सहिया लोग जो काम कर रही हैं ग्रास रूट पे, वो काम करेगी, उसमें कोऑर्डिनेशन पब्लिक के साथ अच्छा बनाएगी। हम लोग पेशेंट्स को पी एच सी ला के ट्रीटमेंट दे के फिर उसको हम जिला हॉस्पिटल में भेजेंगे, जहाँ से उनको बेहतर से बेहतर सुविधा देकर उनकी पहचान की जाएगी। ये खास करके महिलाओं के लिए ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है, क्योंकि जो ब्रेस्ट कैंसर है, सर्वाइकल कैंसर है, ये महिलाएं बता नहीं पा रही हैं। इसको ढूंढना, क्षेत्र में जाके ढूंढना, पहचानना, उसके बाद उनका हम ट्रीटमेंट करवाएंगे, जहाँ से बेहतर हो सकता है उसके आगे तक उनको भेजा जाएगा। और उनका सबको जो जिसको नहीं है या होने वाले हैं तो उनके लिए हम लोग फॉलोअप करेंगे, प्रोवाइड करेंगे कि आप अपने जीवन शैली बदलिए, संतुलित आहार लीजिए, और जिसको नहीं है उसे हमें बचाना है ताकि ये ज़्यादा फैले नहीं। इंडिया में जब सिक्सटी परसेंट हो चुका है तो इसे हमें पूरी तरह से कोशिश करनी है कि कम से कम किया जा सके, क्योंकि हम खत्म तो नहीं कर सकते हैं लेकिन बचाव कर सकते हैं। बचाव करना है हमें और स्वास्थ्य सुविधाएं देनी है।
ग्रामीण कार्य विभाग कार्यालय में शनिवार को एक विदाई समारोह का आयोजन किया गया। इस दौरान सेवानिवृत्त हुए अनुसेवक अनिल कुमार को भावभीनी विदाई दी गई और उनके उज्जवल भविष्य की कामना की गई।
ग्रामीण कार्य विभाग में कार्यरत अनुसेवक अनिल कुमार सेवानिवृत्त हो गए हैं। शनिवार को विभाग कार्यालय में एक विदाई समारोह आयोजित कर उन्हें भावभीनी विदाई दी गई। मौके पर जे ई राजेश कुमार के द्वारा इन्हें विदाई दी गई। विदाई समारोह में माहौल बेहद भावुक था।
बताया गया कि वर्ष उन्नीस सौ अस्सी से ये विभाग में कार्यरत थे और अपनी सेवा दे रहे थे। बताया गया कि वर्ष उन्नीस सौ अस्सी से ये विभाग में कार्यरत थे और अपनी सेवा दे रहे थे। आज रिटायर होने पर तमाम विभागीय पदाधिकारियों व कर्मियों ने इनके स्वास्थ्य और बेहतर कल की कामना की। यहाँ इस विदाई समारोह में विभाग के सुनील कुमार, ललित कुमार, मोंटू कुमार, लालदेव प्रसाद, राशिद खान, मोहम्मद सलीम, विजय गुप्ता समेत अन्य कई कर्मचारी उपस्थित थे।
सहयोगी अनिल जी सेवानिवृत्त हो रहे हैं। मैं इसे विदाई की बात तो नहीं कहूँगा। एक जो संवैधानिक साथ संबंध इनका प्राप्त था, आज के बाद से सामाजिक साथ संबंध इनसे हमेशा बना रहेगा। जब मैं यहाँ Giridih में आया तो Giridih के संबंध में मुझे कोई जानकारी नहीं। पीरटांड जैसे दूर दराज जंगली क्षेत्रों में इन्हीं के साथ घूम घूम कर मैं सारी जानकारियाँ ली। उसके बाद में Giridih शहरी क्षेत्र हो या फिर पीरटांड हो, या जब तक मैं राजधनवार में रहा, इनका साथ सहयोग पूरा प्राप्त रहा। तो मैं जब तक यहाँ रहूँगा इनसे साथ सहयोग लेता रहूँगा। इनकी अनुपस्थिति हमें बहुत खलेगी।
इनका सहयोग ऑफिस कार्यकाल में कैसा लगा सर आपको रहने से?
इनके इनके साथ के चलते, इनके सहयोग के चलते ही मैं Giridih डिवीजन में सक्सेस रहा। यदि ये नहीं रहते, हमारे साथ नहीं क्षेत्रों का भ्रमण करते, हमें क्षेत्रों से जानकारी नहीं दिलाते, तो आज मैं अपने अपने डिवीजन में सक्सेस नहीं रहता और हमारी सफलताएं अधूरी रह जाती।
बरगंडा स्थित साई मंदिर में दो दिवसीय स्थापना दिवस महोत्सव खूब धूमधाम से मनाया जा रहा है। महोत्सव के दूसरे दिन पूजा पाठ के अलावे भजन कीर्तन से माहौल भक्ति और आस्था से तरबतर रहा।
बरगंडा स्थित पुराना साई मंदिर में दो दिवसीय स्थापना दिवस समारोह धूमधाम से मनाई जा रही है। शनिवार को अनुष्ठान के दूसरे दिन दिन भर पूजा पाठ व अन्य धार्मिक अनुष्ठान संचालित किए गए, जिसमें भारी संख्या में श्रद्धालुओं ने हिस्सा लिया। इस दौरान पूरा माहौल भक्ति और आस्था से तरबतर रहा। बताया गया कि रविवार को भव्य भंडारे के साथ इस स्थापना दिवस समारोह की समाप्ति हो जाएगी। यहाँ इस समारोह की सफलता में Sujit Nifulan, Deepak Kumar, Anand, Sanjay Kumar Rajgarhia, professor S P Sinha, colonel Ranjit समेत अन्य कई साई भक्त लगे हुए हैं।
अंत में आइए फिर से नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। सरिया में हुआ सड़क हादसा, एक की हुई मौत, एक घायल। मृतक के शव का सदर अस्पताल में कराया गया पोस्टमार्टम। सी सी एल ग्राउंड में धूमधाम से मनाई गई संत रैदास की जयंती। शिक्षा मंत्री, विधायक समेत कई गणमान्य लोगों की रही उपस्थिति। तमाम लोगों ने संत रैदास को किया नमन। विधवा पेंशन, वृद्धा पेंशन समेत अन्य कई मुद्दों को लेकर समाहरणालय के सभागार में हुई बैठक। उपायुक्त ने दिए आवश्यक दिशा निर्देश। और सिविल कोर्ट में आयोजित हुआ मासिक लोक अदालत। सात बेंचों के माध्यम से पचपन मामलों का हुआ निष्पादन। तीन लाख सोलह हजार सात सौ पचहत्तर रुपए राजस्व की की गई वसूली। प्रधान जिला जज समेत कई न्यायिक अधिकारी व अधिवक्तागण रहे मौजूद। आज के अंक में बस इतना ही। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक दीजिए हमें और हमारी पूरी टीम को इजाजत। नमस्कार।